इस वीडियो में हम सेल Purchase और duties के जो लेजर्स हैं उनको बनाएँगे, लेकिन इसमें हम सिंपल तरीके से बनाएँगे, जैसे कि वैट या सीएसटी हमने इम्प्लीमेंट नहीं किया है उसके बिना ही बनाएँगे। जब हम वैट या सीएसटी या सर्विस टैक्स को इम्प्लीमेंट करेंगे उस केस में हम उसको बनाना स्टार्ट करेंगे। सो, पहले हम बनाते हैं Purchase, गेटवे ऑफ टैली से अकाउंट इन्फो पे आएँगे, देन लेजर पे आएँगे एंड देन क्रिएट पे आएँगे और यहाँ पर लिखेंगे Purchase VAT at the rate of 5.25% आजकल चला हुआ है। और यहाँ पर हम लिखेंगे Purchase वैट को सेलेक्ट करेंगे। इन्वेंट्री वैल्यूज आर इफेक्टेड, अगर हम इन्वेंट्री भी मेंटेन कर रहे हैं हैंड टू हैंड तो उसको येस करना है, अदरवाइज नो कर देंगे। और ऊपर की डिटेल्स कुछ नहीं आएंगी, इसमें बैंक की डिटेल भी कुछ नहीं डालनी है और इसको आप सेव कर सकते हैं। कंट्रोल आर प्रेस करेंगे और आप देखेंगे उसका अगर आपको सिर्फ रेट चेंज करना है, जो भी आपने पहले बनाया है वो आ चुका है। सो 12.50% फुल रेट होता है। Sorry, control R and then इसको करेंगे 12.50% इंटर करेंगे, इंटर करेंगे, इंटर करते हुए इसको एज इट इज हम सेव कर लेंगे। सिमिलर तरीके से आप sales बना सकते हैं। यहाँ पर आप लिखेंगे sales VAT at the rate of 5.25% enter करते हुए ग्रुप में सेल को सेलेक्ट करेंगे, sales वैट को, और इसको सेव कर लेंगे। तो इस तरह से आप बनाएंगे बाकी लेजर्स अपनी प्रैक्टिस के लिए। उसके बाद हम बनाते हैं duties एंड टैक्सेस का VAT output at the rate of 5.25%। इस टाइम हमें क्या करना है, duties एंड टैक्सेस को सेलेक्ट करना है। जी नहीं, आ, अगर हमने ग्रुपिंग की है तो हमने को ग्रुप सेलेक्ट करना है। Duties एंड टैक्सेस का हमने ग्रुप एक्चुअली बनाया नहीं था, वो आप अपनी प्रैक्टिस के लिए बनाइए, मैं नहीं बना रहा हूँ। तो मैं डायरेक्टली duties एंड टैक्सेस को सेलेक्ट कर रहा हूँ। आप पहले वैट आउटपुट का ग्रुप बनाएंगे अंडर वैट, और वैट का ग्रुप होगा duties एंड टैक्सेस के अंडर में, जैसे कि चार्ट ऑफ अकाउंट्स में बना हुआ है। आप प्लीज चेक करेंगे, इंटर करेंगे और यहाँ पर लिख देंगे 5.25% इंटर करेंगे। यहाँ पर ये किस तरह की ड्यूटी है, ये एडिशनल ड्यूटी है। एडिशनल ड्यूटी होती है जैसे सेस होता है, एडिशनल ड्यूटी मतलब एडिशनल टैक्स है, नहीं, ये टोटल sales के ऊपर लगता है। और बाकी के बारे में बताता हूँ। सरचार्ज ऑन टैक्स, जैसे कि सेस लगता था, टैक्स के ऊपर जो टैक्स लगता है, या फिर टैक्स बेस्ड आइटम रेट है, तो नॉर्मली जो है टोटल sales के ऊपर लगता है, उसको सेलेक्ट करेंगे। अगर हम इसको राउंड ऑफ करना चाहते हैं तो राउंड ऑफ कर सकते हैं। नॉर्मल राउंडिंग में आप यहाँ पर ज़ीरो लिख के छोड़ दीजिए, सॉरी वन लिख देंगे तो वो वन के नियरेस्ट हो जाएगा ऑटोमेटिकली। बैंक डिटेल्स इसको कोई प्रोवाइड नहीं करनी है। तो इस तरह से आउटपुट का बनेगा, सिमिलर तरीके से इनपुट का बनेगा। तो आप ये दोनों सभी लेजर्स आप बना लेंगे अपनी प्रैक्टिस के लिए। अगर आपको कहीं कोई दिक्कत आती है तो आप Mahavir at Veer tutorial dot com पर मुझे मेल करेंगे, मैं आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा।